वो धानक्या रेलवे स्टेशन पे जाके आया, वहाँ भी उनकी एक अच्छा कार्यक्रम हुआ और वहाँ भी उनकी जीवनी सब शब्दबद्ध किए हैं। एक अच्छा वहाँ उनका प्रतिमा भी लगाई है और मैं और इसीलिए और भाग्यशाली हूँ कि माननीय दीनदयाल जी को मैंने बहुत नज़दीक से देखा है। उन्नीस सौ सड़सठ में भारतीय जनसंघ का हमारे औरंगाबाद में एक अधिवेशन हुआ था। वो अधिवेशन के लिए माननीय दीनदयाल जी, माननीय अटल जी और जबकि अखिल भारतीय अध्यक्ष बलराज जी व्यास, ये सभी आए थे और दीनदयाल जी की व्यवस्था में मुझे काम सौंपा था। बाईस साल की मेरी उम्र थी जब एक स्वयंसेवक के नाते मैं उनके साथ रहा। आपको सबको पता है कि वो बहुत चिंतनशील थे और कभी-कभी स्नान करते करते भी उनको ध्यान लगा तो कई मिनट तक वो बाहर आते नहीं थे। फिर कोई तेरे कार्यकर्ते बोलते थे उनके सहयोगी, अरे शायद दीनदयाल जी गए होंगे, जरा दरवाज़ा खटाखटा लो। इतने वो ध्यानस्थ बैठते थे, ध्यान में आए तो चिंतन करते थे। दीनदयाल जी बहुत गुणवान थे, बुद्धिमान थे, चारित्रवान थे और वो चलते फिरते विश्वविद्यालय थे। इनका वो ज्ञानपीठ थे और एक अर्थशास्त्री बनने का उनका स्वप्न था। फिर वो कलकत्ता में गए, वहाँ एक बड़ी लाइब्रेरी थी। लाइब्रेरी में आठ आठ दस दस घंटे वो किताबें पढ़ते थे, देखते थे।
उनके लगन से वहाँ के जो लाइब्रेरी के प्रमुख थे उन्होंने उनको बोला, दीनदयाल जी आपको कुछ कतरन चाहिए तो लेके जाओ। फिर उन्होंने कुछ किताब से कतरन भी निकाली, लेकिन प्रवास पे उनका होल्डिंग की चोरी हो गई। दीनदयाल जी बोले, होल्डिंग के कतरन गए, जेब सिर पर, सिर पर तो है, हमारे दिल तो दिल में तो है, कतरन गए तो कुछ बात नहीं। और ऐसे वो इतने एक पाठी भी थे। और एक बार ऐसे वो दीनदयाल जी तो रेल से प्रवास करते थे ज़्यादा, तो उन्हीं को कई बार भी विमान से जाना और कैसे जाना आग्रह करते थे, लेकिन दीनदयाल जी बोलते थे कि रेल से गए तो क्यों पढ़ने को तो समय मिलता है, और सेकंड क्लास से जाते थे। एक बार ऐसा हुआ, सेकंड क्लास में प्रवास करते करते एक बच्चा छोटा सा वो बूट पॉलिश करने वाला था, उसके बाजू में एक सदग्रस्त बैठे थे। उन्होंने बोला कि हाँ मेरे बूट को पॉलिश कर। वो पॉलिश का सामान निकाला, लेकिन उन्हें पूछा वो गृहस्थ ने कि तेरे पास कपड़ा है क्या, कपड़ा साफ करने के लिए? तो बोले नहीं। फिर वो सदग्रस्त ने बोला कि पॉलिश मत कर। वो बच्चा इतना नाराज हो गया क्योंकि उस पर ही उनका पेट चलता था, बहुत नाराज दिखा। दीनदयाल जी ने बोला रुक। उन्होंने अपने बैग से एक बनियान निकाली और बनियान का एक कपड़ा तो टुकड़ा निकाल के वो बच्चे के पास दिया और बोले अभी कर तेरी पॉलिश। क्योंकि इसका मतलब है कि उनका वो बच्चा की गरीबी देखकर, बच्चा का वो जो नर्वस होना है वो देखकर उनके मन में भी उनके बारे में दिलचस्पी पैदा हुई और इसे उन्होंने अपने बनियान का एक टुकड़ा उसको कपड़ा का टुकड़ा दिया, उन्होंने पॉलिश करी और उसको दो क्या पैसा दो पैसा जब मिला होगा। दीनदयाल जी तो हमेशा ही बोलते थे कि दरिद्री नारायण की सेवा करो। अपने समाज में, जनजाति में जो आखिरी आदमी है उन्हीं को पहले सरकारी सुविधा मिलना चाहिए। अंत्योदय की योजना उन्हीं की है। जब राजस्थान में माननीय भैरव सिंह जी मुख्यमंत्री थे, जब भैरव सिंह जी ने एक सर्कुलर निकाला था कि आप गांव में ग्राम समिति बुलाओ और सभी के साथ लोगों को पूछो कि अपने गांव में सबसे गरीब कौन है। फिर कोई लोग बोलने लगे अमुक अमुक गरीब है, दूसरा बोला अरे वो नहीं, उसके उसके भी ज़्यादा वो गरीब अभी है, उसका नाम पहले लिखो। ऐसी एक सूची बनाई थी और जो जो सरकारी योजना आएगी वो सूची के इस पे जो ज़्यादा गरीब है उसको वो सुविधा मिलेगी, ऐसा उनका ख्याल था। वो भी यहाँ उन्होंने किया। देश भर में जहाँ जहाँ भारतीय जनता पार्टी के सरकारें आई उसी में ये योजना लागू की। वो कहते थे कि हर खेत को पानी, हर हाथ को काम। तुम खेत को पानी दो, लोगों के हाथ को काम मिलेगा। आप सोचते हैं जिस विभाग में, जिस गांव में, जिस जिला में कम से कम बारिश होती, वहां के लोग दूसरी ओर काम मिलने के लिए जाते, यही अपन देखते हैं करके उन्होंने बोलो कि हर खेत को पानी, हर हाथ को काम। इसी सिलसिले से मैं जब पहली बार विधायक बना 1985 में, जब मेरे मतदार संघ में 20 साल में 600 पाझर तालाब बनाए, 600 अभी भी है वो, और उसका भी लाभ हो रहा है क्योंकि खेतों को पानी मिल रहा है। अरे खेतों को पानी चाहिए तो निसर्ग का जो पानी गिरता है, बारिश का जो पानी जमीन पे आता है, गांव में आता है, गांव का पानी गांव में रोको, वो पानी को भागने मत दो, दौड़ने मत दो, अपने गांव में रोको तो तुम्हारे खेत को पानी मिलेगा, लोगों के हाथ को काम मिलेगा। यही उन्होंने बार बार बोला था और इसीलिए उन्होंने जो गरीबों के हित का काम किया है और उसके लिए माननीय दीनदयाल जी अपने साथ बहुत दिन रहे नहीं, केवल इक्यावन बावन साल का उनको उम्र मिला। उसी बावन साल में उनका सभी तौर अभी उनके जो विचार है वो विचार से, आचार से लोग प्रभावित होते हैं और काम करते थे। दीनदयाल जी आचारशील थे, विचारशील थे, धर्मशील थे, सुशीलशील थे और संस्कारशील थे, चिंतनशील थे। ऐसे दीनदयाल जी का अपने को सभी को आ, उनका ध्यान रखना चाहिए और उन्होंने जो कि अपने को रास्ता दिखाया वो रास्ते पे चलना चाहिए, गरीबों के लिए आस्था रखना चाहिए। ऐसे में मैं उनसे बहुत बहुत भावपूर्ण श्रद्धांजलि भी अर्पण करता हूँ। और आज यहाँ विश्वविद्यालय ने पंडित दीनदयाल उपाध्याय शेखावाटी विश्वविद्यालय के परिसर में दीनदयाल जी का बड़ा स्टैचू यहाँ खड़ा किया है, उनके नाम से ही यूनिवर्सिटी है। मुझे मेरे गांव के स्कूल का भी याद आता है, मेरी भी एक संस्था है, उसी का नाम है पंडित दीनदयाल उपाध्याय शिक्षण संस्था। एटी में चालू की। मैं मैं उसका अभी तक उनचालीस साल तक मैं चेयरमैन रहा, लेकिन वो ट्रस्ट जो है वो ट्रस्ट में मेरे परिवार का, मेरे सगे का कोई दूसरा ट्रस्ट नहीं, ट्रस्ट ही नहीं, कोई नहीं। तो भी अकेले इतने साल मैं उस पर काम करता हूँ। उसके अभी वो स्कूल के ग्यारह बारह जगह स्कूल है, नौ नौ जगह मैट्रिक का स्कूल परीक्षा होती है, उस पर से छः जगह सौ टक्के निकाल लगता है, वो भी हम देखा है। और इसीलिए मैं यहाँ बहुत बहुत मुझे यहाँ बुलाया, मैं बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूँ और रुकता हूँ। धन्यवाद। जय हिंद, जय राजस्थान।